हम साला सर की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हम साला सर की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुवार हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुवार रुल हाडी नामक एक गाउं में रहते थे लक्छी राम संग्छे पुत्र एक पुत्री जिसका था कानीना अनुमान भक्त था छोटा बेटा नाम था मोहंदात अती प्रेम था बहना से रखता था ख्याल वुखात फिर साला सर के सुख राम संग बहना ब्याही थी धूम धाम से उस जमान की वो सगाई थी ससूराल में भी कानी को प्यार मिला था अपार एक बेटे ने जनम लिया रोसन कर दिया संसा हसी खुसी जीवन की वो काड़ी को चलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं है राम जैस्री राम है बच्रम की हनुमाड है राम जैस्री राम है बच्रम की हनुमाड हसता खेलता इनका घर था हरा भरा परिवार अचानक एक दिन सुख राम हो जाते हैं बीमार दवदारू नाकाम आई गए वो स्वर्ग सिधार कानी देवी के जीवन में मच गया हाहाकार अनात हो गए सारे औरों हो गए सब लाचार अन्हो नीरुन हारी गाओं वो पहुच गया समचार चिंता में सब डूब गए फिर करने लगे विचार और साला सर से कानी को माई के लिया उतार कब पता नहीं जीवन में सुख दुख आ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बचरम की हनुआन हे राम जैस्री राम हे बचरम की हनुआन पुत्र संकानी भीमाए के अपने रहने लगी भारी गम को धीरे धीरे करके सहने लगी समय को था मनजूर वो ही हवा बहने लगी कुछ एक दिन मन में आया और वो यू कहने लगी सारी उम्र माएक में गुजरे अच्छी बात नहीं पुत्र भी कुछ हुआ बड़ा अब वो हालात नहीं बोले मोहन क्यूं ख़णा मन वहना ग्यात नहीं पर जाओगी नहीं जब तक मोहन साथ नहीं फिर साथ वहन के मोहन आ गए ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं है राम जैसी राम, है बज रंगी हनुमार है राम जैसी राम, है बज रंगी हनुमार रहने लगते हैं आकर अब हो तो साला सर काओं की अपनी सारी मुहमाया को त्याग कर खेती से खलियानी से वो करने लगे बसर खेल खेलते संग भाणजा आजाते जब घर कड़ी मेहनत भी करके ठकने का था नहीं असर देख भाल में उनकी वो कोई रखते नहीं कसर धीरे धीरे यू करके वो समय था रहा गुजर बाला जी की भी उनको कम रहने लगी खबर जीवन में ऐसे भी फिर वो पल आ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्मार धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैसी राम हे बजरंगी हनुआर हे राम जैसी राम हे बजरंगी हनुआर बीच बीच में बाला जी कहते थे दे दर्शन भूल रहे हो मोहन तुम तो अपना ही भगवन लगने लगा मोहन को भी ये काफी भूल हुई काम मगन जादा होना भी बात फिजूल हुई फिर भान जैकी अपने वो कर देते हैं शादी प्रभु भजन करने लगे कुछ लेके वो आजादी सागछात दो दर्शन देव करने लगे दुआ फिर अचानक उनके साथ कुछ ऐसा ही हुआ हुआ था किस्सा जो वो आगे तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैसी राम हे बजरम की हनुमार हे राम जैसी राम हे बजरम की हनुमार इक दिन सब बैठे थे वो भी कर रहे भोजन आकर के एक साधू बोले आलखनी रंजन दोड़ पड़े थे ये सुनके नंगे पाओ मोहन गिर गए पैरों में बोले तुम्हें मेरे भगवन करने लगे थे विंती आओ घर जी मेरे चलो बाहर से ना लोटो सबसे आके तुम भी मिलो बात मान के मोहन किया गए थे वो घर पर आशिरवाद दिया सबको और हाथ रखा सर पर आपस में क्या बात हुई ओ आज बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निरमाड धाम का ये बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बत रंगी हनुमाड हे राम जैस्री राम हे बत रंगी हनुमाड बोले के जैकारे घर वो लाए बाबा को हीर चूर मा मिस्री प्रसाद चखाए बाबा को प्रसन हो बोले बाबा अब मांगो तुम वर्तान मोहन बोले कर दो सारे साला सर्फे एहसान बाबा बोले हो जाओंगा एक दिन विराज मान स्रथा से जो आए संकट कटेगा सारे जहान मंदिर का निर्मार काम भी हो जाए परवान बता कि ये हनुमान हो गए एकदम अंतर ध्याओं कर दर संसारे आपस में ये मुस्काते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्मार धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जै स्री राम हे बच रंगी हनुमान हे राम जै स्री राम हे बच रंगी हनुमान मोहन जी ये कांत में जाकर धूनी लिया रामान कटने लगे कष्ट लोगों के आये जो भी यहान भक्ती और शक्ती का चलने लगा यहां चर्चा सच्छे मन से आता उसको मिलने लगा परचा इक दिन सालम नाम कठा कर आया था दर पे कहने लगा बाबा डाकू आ जाते मेरे घर पे बाबा जी ने सालम को एक दिया जंडा पारिस भे जो इसको होगा वो सब ही ठंधा मन बदल जाते हैं डाकू वो पच्चताते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुआर हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुआर नागोर जिले में होता है एक असोटा गां जोत रहे थे हल खेत में क्रीशक मोटा राम रुके बैल चलते चलते कुछ फस गया हल में मोटा राम जमीन खोदने लग गए उस पल में मानिक पत्थर उसको वो तो लगे फैकने दूर पेट दर्द होने लगा रुक गए होके मजबूर पतनी ने आ करके देखा देकर उसको ध्यान मुर्ती है बाला जी की मेरे प्यारे हनुमान वहां के राजा मुर्ती साला सर पहुचाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जै स्री राम हे बजरम की हनुमान हे राम जै स्री राम हे बजरम की हनुमान पुराना घाव थ था कुर्जो रावर की कमर में फरियाद लेके आया था वो बाला के दर में जो की दूआ गायब हुआ दर्द पल भर में इतनी पीडा ना सहते पहले आ जाते घर में जो रावर खुस हो बोला मैं मंदिर बनाऊंगा चाहिएगा जो भी मैं वो हर चीज लाऊंगा मोहन बोले नूर मोहमद नाम का कारी गए बुला कर ले आ ओठा कुर्टुम उसके घर जाकर फिर मंदिर साला सरका वो ही बनवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माड धाम का ये बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुमाड हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुमाड शीकर के राजा थे इक वो तेवी शिंग महान कई वर्सों से नहीं हुई थी उनके घर संतान आये पास में मोहन दास के सुनके उनका ग्यान बाबा जी ने फिर उनकी विंती ली थी वो माड मोहन दास ने राजा को बताई थी एक विधी जाओ पुत्र हो जाएगा और होगी प्रैसित्थी दस महीने में पुत्र हुआ आये करने गुणगान धर्मसाला वनवानी है कुछ भूमी दे नीदान जो भी देना हो तो राजा वहां लिखवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्माण धाम का ये बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुमार हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुमार कान ही थी राजी बहु बेटे और पोतों में मोहन दास भिमगन भक्ती घूने और जोतों में इक दिन वैहन कानी थी छोड़ गई जग को छोड़ गई संसार और पा गई है रब को मोहन दास से ये गम तो सहना हुआ मुस्किल प्रकट हुए बजरंगी कहे इसका ना कोई हल जाना ही होता है किसी को आज किसी को कल होनी रहती होकर तू अपनी राहे चल समझ गए मोहन दास काम में लग जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्मार धाम का ये बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुमार हे राम जै स्री राम हे बजरंगी हनुमार कर दिया भांजा घायन डाकू के सर नाम का क्रोधित हो गए मोहन जब पता चला पैगाम का डाकू के पीछे दोड़े वध करने का मन बना फकीर को सोभा ना दे एक साधू किया मना वो आप ही मर जाए उसने पाप की घणा मंदिर में ले आते हैं वो भांजा तो अपना करते हैं वो बात चीत बैठ के सब के साथ यही रहेगा उदर सिंग बजरंग ही इसके ना कहें राधे शाम जो मोहन प्रभु में समाते हैं पावन कथा सुनाते हैं कैसे हुआ निर्मार धाम का ये बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुमार हे राम जैस्री राम हे बजरंगी हनुमार सक्राइ सबनाते हैं सुनाते हैं